हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक धमाकेदार खबर निकल करके आ रही है एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Gail India और ONGC यानी कि oil and natural gas corporation के साथ में टोटल में कुछ ऐसे स्टॉक्स बताऊंगा जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है आंध्रा पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड। अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे कंपनी का जो शेयर है ढाई परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और वन हंड्रेड एंड नाइनटीन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो आंध्रा पेट्रोकेमिकल्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है टू रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून यानी कि अट्ठाईस जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आरपीजी लाइफ साइंसेज लिमिटेड। अभी कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है पॉइंट एट परसेंट के एक पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड and seventy rupees का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो आरपीजी लाइफ साइंसेज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्सटीन रुपीस का। डेफिनेटली ये डिविडेंड वैल्यू भी हमें अच्छा देखने को मिल जाता है और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है एकदम सेम डे की रहेगी यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है क्लारा इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अभी कल के ट्रेडिंग सेशन में क्लारा इंडस्ट्रीज का जो शेयर है ऑलमोस्ट पांच परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और टू हंड्रेड एंड सिक्सटी सिक्स रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो क्लारा इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है फोर इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको चार शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे चार नए शेयर्स दिए जाएंगे। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ जुलाई यानी कि आठ जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Worth investment and trading company limited. कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है अपने पांच परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था। मार्केट ओपनिंग से लेके क्लोजिंग तक पूरा दिन एग्जैक्टली अपने अपर सर्किट पे ही लॉक था। कोई भी मोमेंटम हमें शेयर के अंदर में देखने को नहीं मिला। सीधी सी बात है, बाइंग प्रेशर इतना ज्यादा था कि यहाँ पे शेयर्स हमें सेल होते हुए देखने को मिले ही नहीं।
अभी 396 रुपीस के ऊपर में जो है वर्थ इन्वेस्टमेंट का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो Worth investment and trading company ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब चाहे बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है महाराष्ट्र स्कूटर्स लिमिटेड। कल के ट्रेडिंग सेशन में महाराष्ट्र स्कूटर्स का जो शेयर है डेढ़ परसेंट करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और eight thousand eight hundred and three rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो महाराष्ट्र स्कूटर्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है सिक्सटी रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे साठ रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून यानी कि अट्ठाईस जून की रहने वाली है। अब ये तो चलिए अनाउंसमेंट की बात हो गई, आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा because ऐसे ही जैसे जैसे अनाउंसमेंट्स आते रहते हैं मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट करता जाता हूं। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gail India लिमिटेड। कल के ट्रेडिंग सेशन में Gail India का जो शेयर है पॉइंट टू फोर परसेंट के एक छोटे से पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड थर्टीन रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो बेसिकली कोई बड़ी अनाउंसमेंट नहीं आ रही है, एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आई है। अगर थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊं तो बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड I am sure आप लोगों ने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का नाम डेफिनेटली सुना होगा। अब इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है Gail India के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो टू हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज का दिया है। तो लगभग दो सौ तेरह रुपए से लेकर के दो सौ चालीस रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है Gail India के शेयर के ऊपर में। और साथ ही साथ में आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि वन हंड्रेड एंड नाइंटी सिक्स रुपीस का रहेगा। तो वन नाइंटी सिक्स रुपीस का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने यहाँ पे Gail India के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड किया है। अब देखा जाए Gail India फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ऊपर से एक पीएसयू यूनिट है तो गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट यहाँ पे बना रहता है। एज सच कंपनी के अंदर कोई प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलता और साथ ही साथ में कंपनी के शेयर की भी अगर हम ऑन चार्ट्स बात करें अभी स्ट्रॉन्ग ही नजर आ रहा है। और ये जो टू हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज का टारगेट है आपका शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। तो डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें तो Gail India के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं और डेफिनेटली कंपनी के शेयर पे आपकी नजर बना सकते हैं। ऑल ओवर सब कुछ अच्छा है। दो रुपए तक का टारगेट आपको काफी इजीली और काफी स्मूथली शॉर्ट टर्म तक अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है oil and natural gas corporation यानी कि ONGC। कल के ट्रेडिंग सेशन में ONGC का जो शेयर है लगभग हमें एक परसेंट करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और टू हंड्रेड एंड सिक्सटी सेवन rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अब ONGC की तरफ से भी एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड I am sure आप लोगों ने मोतीलाल ओसवाल का नाम भी डेफिनेटली सुना होगा। अब मोतीलाल ओसवाल ने जो है oil and natural gas corporation के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज का दिया है। तो लगभग टू सिक्सटी सेवन रुपीज से लेकर के थ्री फोर्टी रुपीज तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है ONGC यानी कि oil and natural gas corporation के शेयर के ऊपर में। अब ONGC भी फंडामेंटली फाइनेंशियली तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है और ऊपर से एक पीएसयू यूनिट भी है, तो गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट इस कंपनी पे भी काफी हद तक बना रहता है। और ऑन चार्ट्स भी अगर आप ONGC के शेयर को देखेंगे काफी स्ट्रॉन्ग हमें नजर आता है। एज सच कोई भी प्रॉब्लम कंपनी के अंदर हमें नहीं देखने को मिलती और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के शेयर को होल्ड करें तो डेफिनेटली आपको काफी अच्छे रिटर्न्स यहां से मिल सकते हैं। बाकी ये जो थ्री हंड्रेड फोर्टी रुपीज का टारगेट है ये हमारा मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आपको थोड़ा सा हो सकता है पेशेंटली इस कंपनी के शेयर को होल्ड करना पड़ सके, तो सिर्फ वही कैपिटल आप इसके अंदर में इन्वेस्ट करिएगा जिसको आप थोड़ा अगर ज़्यादा देर तक भी होल्ड कर पाए तो आपको एज सच कोई प्रॉब्लम ना आए। बाकी थ्री फोर्टी रुपीज़ का टारगेट मार्क करिएगा, मिड टर्म तक का रहने वाला है, हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाए तो कैपिटल उसी हिसाब से यूज़ करना है। बाकी ONGC काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती, फंडामेंटली फाइनेंशियली भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो ज़रूर से अगर आप लोग चाहें ONGC के शेयर पे आपकी नज़र बना सकते हैं और डेफिनेटली कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी ONGC और Gail India इन दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही, यही कुछ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce करा था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.